साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
Hello everyone, welcome to today's video. And आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाले सीपीआई नंबर्स एंड उनका मार्केट्स एंड क्रिप्टो मार्केट में क्या असर होने वाला है, प्लस सीपीआई से क्या एक्सपेक्टेड है एंड मार्केट कैसे बिहेव कर रहे हैं मार्केट खुलने से पहले, मतलब कि सात बजे जो हमारा S and P five hundred and जो यूएसए का मार्केट खुलेगा उसके क्या आसार लग रहे हैं, जो कि नेगेटिव नहीं है। ठीक है, जैसा कि आप सोच रहे होंगे कि सीपीआई आ रहे हैं तो मार्केट गिरेगा, ऐसा नहीं लग रहा है। लेट्स सी क्या चल रहा है मार्केट्स में एंड किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने ट्वीट किया था जुलाई इलेवन को, मतलब परसों, जहाँ पे मैंने तीन इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में डिस्कस किया था एंड इन डेट्स पे क्या एक्सपेक्टेड है, जैसे कि eight point eight percent C P I expected है एंड अगर उससे ज़्यादा आता है तो दिक्कत होगी, कम आता है तो मार्केट्स ऊपर जाएंगे। यह हमने डिस्कस किया था। एंड ट्वेंटी सेवन को क्या एक्सपेक्टेड है, कितना आना चाहिए, कितना नहीं आएगा, तो ये ट्वीट आप ज़रूर चेकआउट करिए। काफ़ी लोगों ने ये ट्वीट देखा है एंड काफ़ी सारे लोगों ने केवल यहाँ पे यही कमेंट किया है कि आपने ये डेट्स कॉपी करी हैं। भाई ये डेट्स यूएसए वाले अनाउंस करते हैं, मैं अनाउंस नहीं करता हूँ, कॉपीड नहीं है। सब इसी के बारे में बात करेंगे, जो इन डेट्स के बारे में बात नहीं करेगा वो मार्केट के बारे में बात नहीं कर रहा होता है। तो ऐसी चीज़ें मत किया कीजिए, अच्छा नहीं लगता है, as Modi ji has said.
इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते।
Now let's get back to the market. सबसे पहले देखते हैं हम bitcoin को एंड bitcoin ने जंप ले लिया है यहाँ पे। bitcoin का अगर आप देखोगे तो डेली के टाइम पीरियड में ये वाला जो है हमारे पास पैटर्न है जिसके अंदर हम घूम रहे हैं and it looks like a bear flag, लेकिन यहाँ पे हम मूव कर रहे हैं इस चैनल में। तो ये चैनल जब ब्रेक होगा, जिस साइड ब्रेक होगा उस साइड हम देखते हुए चलेंगे अपने ट्रेड। नीचे की साइड ब्रेक होगा तो हम डेली में अगर ब्रेक देखते हैं तो हम शॉर्ट लेंगे। फिलहाल नहीं हुआ है ब्रेक तो यहाँ पे शॉर्ट का मतलब नहीं बनता है। अगर हम ओवरऑल मूवमेंट देखें तो अभी भी इसने हमारा जो अप ट्रेंड को ब्रेक करने के लिए एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड डॉलर्स का एरिया ब्रेक करना था वो नहीं किया है। तो करेंटली डेली में हम अभी भी अप ट्रेंड पे हैं। लेट्स लुक एट इट. थोड़ा सा आपको उसमें माइंडसेट अपना भी बेयरिश टर्न नहीं करना है। शॉर्ट टर्म वाला भी आप देख रहे हो कि थोड़ा सा बाउंस यहाँ पे आ गया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस टाइम पे है वो है कि यूएस के मार्केट्स का फ्यूचर क्या दिख रहा है, मतलब कि खुलने क्या वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि काफ़ी ऊपर खुले हैं, zero point three, zero point three four, ये इनका फ्यूचर्स का मार्केट है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि मार्केट ऊपर की साइड खुलेंगे। कल ये नेगेटिव थे एंड हमने देखा था कि मार्केट जो है नीचे की साइड ही खुला था, मार्केट थोड़ा नीचे खुला था। उसके बाद मार्केट ने एक हल्का सा जंप लिया था जिसके कारण हमारे पास ये अजीब सी डॉजी सी कैंडल आई है। उसके बाद एंड जो हुआ था मार्केट नेगेटिव में हुआ था एंड ये जो एंड हुआ था वहाँ पे आप देख रहे हो कि एक सपोर्ट एरिया है, तो यहाँ से बाउंस होने के चांसेस अच्छे हैं, प्रोवाइडेड सीपीआई में हमें कुछ ऐसी अनएक्सपेक्टेड सी चीज़ नहीं दिखती है, एट पॉइंट एट परसेंट से नीचे ही रहता है। तो मार्केट का माइंडसेट इस टाइम पे बुलिश है, बेटर है कि आप मार्केट को ही फॉलो करो, थोड़ा सा बुलिश माइंडसेट लेके चलो। शॉर्ट्स अगर आपने खोले हुए हैं तो कीप देम, तो keep your stop losses tight, अपने स्टॉप लॉस टाइट रख के चलो। बीएनबी की बात करें तो हम दो तीन दिन से बीएनबी का शॉर्ट लेके बैठे थे। कल हमारा जब मार्केट अपडेट आया था तो बीएनबी का प्राइस कुछ इस एरिया में था एंड उसके बाद भी हमने कहा था कि शॉर्ट आप ले सकते हो, तो थोड़ा मार्केट ऊपर गया, उसके बाद ये फिर नीचे गया है एंड दो सौ टच करके आया है, जो कि आई होप आप लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिए होंगे या फिर एटलीस्ट एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लिया होगा। हमारा नेट प्रॉफिट हमारे बी एन बी के ट्रेड से हो गया है दो सौ तीस डॉलर पे ये ट्रेड परसों लिया गया था, उससे लेके एंड तक गया ये 4.64, जो आई थिंक डिसेंट प्रॉफिट था। आई थिंक आप फाइव एक्स लेवरेज भी लोगे तो दस बारह परसेंट प्रॉफिट यहाँ निकाल लिया होगा आपने। आज मार्केट्स का माइंडसेट थोड़ा सा बुलिश लग रहा है, जो कि थोड़ा अनएक्सपेक्टेड सा है, बट लेट्स सी कि हमारा इथीरियम का नेक्स्ट ट्रेड क्या होने वाला है, क्योंकि कल हमने इथीरियम के बारे में बात करी थी। सो हम बात करते हैं अब इथीरियम की, एंड इथीरियम पे क्या हमें दिख रहा है। कल की वीडियो आपको याद होगी तो मैंने आपको कहा था कि ये वाला सपोर्ट है, अगर ये सपोर्ट हमारा ब्रेक होता है डेली में या फिर एटलीस्ट सिक्स आवर्स, फोर आवर्स या एट आवर्स के टाइम फ्रेम में, तो हम यहाँ पे एक शॉर्ट कंसिडर कर सकते हैं। एंड आप देख रहे हो कि इसी जगह से ये बाउंस हो गया है, ठीक है। एंड यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ तो हमारा जो इथीरियम का शॉर्ट है अभी हमने नहीं लिया है, and we are going to wait for it to break, take a retest and then go down, and that will be I think a very good short अगर हमारा इथीरियम हमें ये मौका दे पाता है, ठीक है। तो अभी भी थोड़ा हम इसको ऑब्जर्वेशनल मोड पे डालेंगे। अगर आपको प्री मार्केट रिस्क लेना है, थोड़ा सा पायलट पोजीशंस लेनी है, छोटी पोजीशंस लेनी है, तो आप एक लॉन्ग बिल्ड कर सकते हो, क्योंकि ये सपोर्ट अच्छे से होल्ड कर रहा है। S N P is also at a support, ठीक है, एस एन पी भी एक सपोर्ट पे है। bitcoin ने जो है अपना जो एरिया ब्रेक किया था वो वापस से गेन कर लिया है, प्लस हमारे जो फ्यूचर्स हैं वो ग्रीन दिख रहे हैं, एंड हमारा जो सी पी आई है वो अराउंड पंद्रह मिनट में आने वाला है। तो होपफुली तब तक वीडियो आउट हो जाएगी and you will be able to जज ऑन this and देख सकोगे कि मैं सही था या गलत। So that was the video guys, कैसी लगी आपको आज की वीडियो हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। Also don't forget to check out our course on technical analysis. अगर आपको ट्रेड charts रीड करना सीखना है, ट्रेड्स कैसे लेने हैं, कैसे अपना ट्रेड सेटअप बिल्ड करना है, ये खुद से करना चाहते हो, आप किसी Telegram ग्रुप के भरोसे नहीं रहना चाहते हो, तो you can check out that course. It is going to be very cheap, बहुत सस्ता है, डोंट वरी, सबके लिए अफोर्डेबल होगा। Thank you for watching, I will see you.
Yeah, uh, yeah, no बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ।